Dosto आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप किस प्रकार से अपने WhatsApp में टू स्टेप वेरिफिकेशन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप कंप्लीट जानकारी चाहते हैं तो आप वीडियो को स्किप मत करिए और वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यादव पांडे, स्वागत है मेरी YouTube channel target with knowledge onlineclasses में। दोस्तों आप लोगों ने अभी तक मेरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल का आइकन को भी दबाना मत भूलिए, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा आपको सबसे पहले मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज के यहाँ वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं।
जैसे कि दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं, अभी मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर हूं। यहां पर मैं सबसे पहले WhatsApp को ओपन कर लेता हूं। चलिए मैं अपने WhatsApp को ओपन करता हूं। दोस्तों WhatsApp को ओपन करने के बाद आपको चैट, स्टेटस, कॉल्स दिखेगा। तो सिंपली दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, चैट पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर मैंने चैट पर क्लिक कर लिया है। अब आपको ऊपर में राइट साइड में थ्री डॉट मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर मैंने सेटिंग को क्लिक कर लिया है। सेटिंग को क्लिक कर लेने के बाद आपको कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग मिल जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली अकाउंट पर क्लिक करना है। दोस्तों अकाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ और सेटिंग मिल जाता है, जैसे privacy, security, two step verification, change number, request account info, delete my account. तो आपको क्या करना है, सिंपली टू स्टेप वेरिफिकेशन पर क्लिक करना है। चलिए हम टू स्टेप वेरिफिकेशन पर क्लिक करते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने टू स्टेप वेरिफिकेशन पर क्लिक कर लिया है। अब आप लोग को नीचे में इनेबल का ऑप्शन दिख रहा है, इनेबल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। चलिए मैं इनेबल के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने इनेबल के ऑप्शन पर क्लिक कर लिया है। अब यहाँ पर पूछ रहा है आप कोई भी ऐसा पासवर्ड डालिए, ठीक है, जो आपको याद रहे। तो चलिए हम पासवर्ड डालते हैं, ठीक है। चलिए हम अभी जो पहले पासवर्ड डाला है उसको डालते हैं। तो मैंने यहाँ पर कंफर्म कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को ईमेल पूछ रहा है, तो आपको यहाँ पर सिंपली अपना जो भी ईमेल है उसको डालना है। चलिए मैं अपना ईमेल डाल लेता हूँ। आपके पास जो भी जीमेल आईडी है उसको डालना है। अब हमको क्या करना है, नेक्स्ट पर क्लिक करना है। चलिए नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। दोस्तों यहाँ पर फिर से पूछ रहा है आपको जो पहले ईमेल डाला है, ईमेल आईडी डाला है, उसको फिर से यहाँ पर डालना है। यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए फिर से ईमेल आईडी मांग रहा है, तो मैं इस प्रकार से अपना जो ईमेल आईडी है उसको डाल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे आप लोगों को दिख रहा है सेव का ऑप्शन, तो सेव के ऑप्शन पर क्लिक करना है। चलिए हम सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पर सेव होना स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों अब आपको two step verification is enabled दिख रहा है। अब आपको सबसे नीचे में डन का ऑप्शन दिख रहा है, डन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। चलिए डन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं।
दोस्तों हमारा जो टू स्टेप वेरिफिकेशन है वो डन हो चुका है। तो इस प्रकार से हमारा जो टू स्टेप वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है।
दोस्तों आप लोगों ने देखा कि हम कितने आसान तरीके से अपने जो व्हाट्सएप है उसको टू स्टेप वेरिफिकेशन का सेटिंग कर सकते हैं। आज के लिए फिलहाल बस इतना ही, कल फिर एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।